Hello friends, welcome to Optimistic Studies. CG Patwari RI hostel warden की फ्री कोर्स में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले होली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। साथ में जिन किसी का भी संपरीक्षक में हो गया है उनको भी heartily congratulation to all those. लेकिन जिन किसी का भी नहीं हुआ है, जिसका भी नहीं हुआ है संपरीक्षक में, वो भी चिंता ना करें और बहुत ही लोअर फील ना करें, क्योंकि अभी बहुत सारे मौके मिलेंगे, क्योंकि 2022 और 23 में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली हैं। तो बिल्कुल भी आप डिसहार्टेंड मत होइए और अपनी प-, जो भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं जिस भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, तो अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिए। तो आज का जो हमारा सेशन होने वाला है, जैसा कि हमने स्टार्ट किया था, रिवीजन हम कर रहे हैं मध्यकालीन इतिहास का MCQ के थ्रू। तो पार्ट वन और पार्ट टू हमने देख लिया है, जिसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है सीजी पटवारी नाम से, तो आप जा कर के देख सकते हैं यदि आपने नहीं देखा है तो। तो आज हमारा थर्ड पार्ट है इसका, तो आज हम थर्ड पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हमने राजपूत पीरियड और चोल साम्राज्य देख लिया था। तो आज के सेशन में जो हम कवर करेंगे वो है दिल्ली सल्तनत और विजयनगर एम्पायर। यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए, जिससे हम जो भी वीडियो डालें तो आप तक पहुंचती रहे। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। ये सीजी पटवारी 2022 की टेस्ट सीरीज़ है, जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों में है। तो यदि आप में से कोई इंटरेस्टेड है ज्वाइन करने के लिए, तो हमें आप इस व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ में तीन फुल लेंथ टेस्ट हैं और दो सेक्शनल टेस्ट हैं। फर्स्ट सेक्शनल टेस्ट 15 मार्च को हो चुका है, लेकिन आप अभी भी ज्वाइन करेंगे तो आपका फर्स्ट टेस्ट भी नहीं छूटेगा और वो आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं कि एग्स-, फाइनल एग्ज़ाम से पहले आपको टेस्ट देना, यदि आपको लगता है कि हमें टेस्ट ज्वाइन करना चाहिए, तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं फिर हम। जैसा कि मैंने बताया कि आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है दिल्ली सल्तनत। तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले MCQ सॉल्व करने से पहले हम इस इनका कार्यकाल जान लेते हैं कि ये कब से कब तक थे। तो जो दिल्ली सल्तनत था तो वो था 1206 से लेकर के 1526, ठीक है। यानी कि यदि सेंचुरी में पूछता है आपसे, शताब्दी में पूछता है, तो 13 से लेकर के सिक्सटीन्थ सेंचुरी तक। कब तक? तेरहवीं से लेकर के सोलहवीं शताब्दी तक, ठीक। ईयर भी याद रखेंगे, साथ में शताब्दी भी याद रखेंगे।
तो दिल्ली सल्तनत में हमको क्या-क्या देखना पड़ता है? हमको देखना पड़ता है गुलाम वंश, फिर खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और फिर लास्ट में आता है लोधी वंश। हमको इतना पांच वंश हमको देखने रहते हैं दिल्ली सल्तनत में। I know आप लोगों को क्लियरली विजिबल नहीं हो रहा होगा इनके नाम, उसको हम आगे अभी देख लेते हैं। सबसे पहले आता है गुलाम वंश, जिसको हम बोलते हैं स्लेव डायनेस्टी। यहाँ पे मैं पूरा डिफाइन करने नहीं जा रही हूँ आपको कि पूरा लंबा सा सेशन इसलिए हो रहा है कि हम इनके बारे में एक एक करके देख रहे हैं, नहीं। यहाँ पे आपको मेनली आपने पढ़ा होगा कि आपका ये तो रिवीजन हो रहा है ना, तो आपको यहाँ पे एक ब्रॉडर फ्रेमवर्क है कि आप किस तरह से इसको रिवाइज कर सकते हो लास्ट मिनट में। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, यदि स्लेव डायनेस्टी की बात आती है, गुलाम वंश की बात आती है, तो गुलाम वंश का कार्यकाल कितना था? 1206 से लेकर के 1290 ईस्वी, ठीक है, 1206 से 1290 एडी तक। इसमें सबसे पहले था कुतुबुद्दीन ऐबक। जो चीज़ आपको याद रखनी वो ये है, कुतुबुद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, ये मेन होते हैं। साथ में कभी-कभार एग्जाम में पूछ, पूछ लेता है कि लास्ट कौन था, तो कैकू, कैकूबाद, इस तरह से। बाकी तो आप लोगों को याद ही करना है कि कौन है, किसके बाद क्या है और इनका अवधि क्या है। इनके में से ना, स्लेव डायनेस्टी में से इनका पर्टिकुलरली ये नहीं पूछता है कि किसका कार्यकाल कब से कब तक था, ये नहीं पूछता है। ये किए क्या है वो पूछता है, लेकिन किए क्या है उसको याद करने के लिए आपको एक ब्रॉडर फ्रेम, फ्रेमवर्क आपके दिमाग में होना चाहिए कि कौन किसके बाद था, तो आप इजीली एलिमिनेशन के थ्रू भी जा सकते हैं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है, खिलजी डायनेस्टी। तो खिलजी डायनेस्टी में सबसे पहले संस्थापक आपको याद रखना है, ये क्या था, खिलजी डायनेस्टी कब से कब तक था, तो 1290 से लेकर के 1320 तक था। कब तक? 1290 से 1320 तक। तो सबसे पहले खिलजी वंश का संस्थापक बोलता है तो जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी। फिर आता है अलाउद्दीन खिलजी, ये तो बहुत, इनके बारे में तो हमको बहुत कुछ पढ़ना रहता है। फिर आता है शिहाबुद्दीन उमर, मुबारक खिलजी और खुसरो खान। लास्ट रूलर भी याद रखना है आपको, क्योंकि एग्जाम में पूछे गए हैं कि लास्ट रूलर कौन है इस वंश का, तो खुसरो खान। नेक्स्ट आता है हमारा तुगलक वंश। तुगलक वंश के बारे में बोला जाता है कि ये सबसे ज़्यादा समय तक, लंबी अवधि तक इन्होंने राज किया है तुगलक वंश ने। तो इसके संस्थापक की यदि हम बात करें तो गियासुद्दीन तुगलक, ठीक है, याद रखना आप लोग गियासुद्दीन तुगलक, क्योंकि हम बहुत बार मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक में हम टिक कर देते हैं, तो नहीं, इनके जो संस्थापक हैं वो है गियासुद्दीन तुगलक। फिर आता है मोहम्मद बिन तुगलक, फिर फिरोज शाह तुगलक, फिर तुगलक खान। फिर इसके बाद में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है नसरुद्दीन मोहम्मद, इसके बारे में क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए ये जो सेशन है ना, आप चाहे जो भी एग्जाम दे रहे हैं, इवन आप चाहे psc दे रहे हो या UPSC दे रहे हो या कोई सा भी SSC हो या फिर क्या बोलते हैं हम बोल सकते हैं cgvyapam, कोई सा भी एग्ज़ाम है ना, तो आप जहाँ पे भी आपको इंडिया जीएस पढ़ना है, वहाँ पे आपको MEDIEVAL HISTORY मध्यकालीन इतिहास जहाँ पे पढ़ना है, तो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि केवल पटवारी बस में आने वाला है, आरआई में आने वाला है और हॉस्टल वार्डन में आ रहा है, नहीं, ये एक सेशन ऐसा है कि आपको हमेशा ज-, आप हमेशा मतलब जब आप अपना कॉम्पिटिशन दे रहे हैं, कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है याद करना, ठीक है। तो नसरुद्दीन मोहम्मद लास्ट रूलर था किसका, तुगलक डायनेस्टी का, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट हमारा सैयद वंश। सैयद वंश जो है खिज्र खान, क्या बोलते हैं, खिज्र खान इनका नाम है, खिज जिसको कि-, खिज्र खान भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, खिज्र खान, खिज्र खान बोलते हैं, ठीक है। ये संस्थापक हैं किसके, सैयद वंश के, खिज्र खान। फिर उसके बाद आता है मुबारक शाह, फिर मोहम्मद शाह और आलम शाह। खिज्र खान, मुबारक मोहम्मद आलम, खिज्र मुबारक मोहम्मद आलम, ठीक है। इस तरह से याद कर लीजिए सैयद डायनेस्टी का। फिर आता है नेक्स्ट आता है लोधी वंश। लोधी वंश में जो किस पैटर्न का क्वेश्चन आता है, बहुत बार आया है, वो ये है कि ये तीनों का नाम दे दिया जाता है और बोलता है कि इनको जो है, इन जो सबसे पहले आया, यानी कि, आ, इनको इनके कार्यकाल के अनुसार इनको हमको सेट करना रहता है। इस, इस तरह से क्वेश्चन बहुत बार पूछा है। तो आप लोगों को याद क्या करना है कि बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी, फिर Ibrahim Lodhi, B S I, B S I याद कर लेना, बी एस आई, ठीक है, बी एस आई, बहलोल, सिकंदर, इब्राहिम। इस तरह से यदि लोधी वंश का इतना आप याद करोगे ना तो बहुत ही आपको हेल्पफुल हो जाएगा। लास्ट में इनका जो कार्यकाल है वो है 1451 से लेकर के 1526 तक। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लास्ट में कौन था, 1526, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है, अब फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि अल-बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार, इतिहासकार थे। आपके ऑप्शन है महमूद गजनवी, बलबन, अकबर, मोहम्मद बिन तुगलक। तो आपने यदि फर्स्ट सेशन को अटेंड किया है, पार्ट वन को अटेंड किया है, तो आप इसका आसानी से आंसर दे पा रहे होंगे क्योंकि उसमें मैंने आपको पूरा बताया था। तो यहाँ आपका आंसर जो है वो है आपका फर्स्ट महमूद गजनवी। कौन है?
महमूद गजनवी। महमूद गजनवी के साथ में बहुत सारे लोग आए थे, उसमें से इनका एक दरबारी कवि था जिसका नाम था अल बरूनी, ये आया था जो कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। इसका डिटेल जो भी जानना है तो आप पार्ट वन को यदि फॉलो करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे इसीलिए मैं कोई एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। फिर आता है ये थोड़ा सा, ये आप लोगों को ये आ, क्या बोलते हैं, रिक्वेस्ट भी आई थी कि इसके बारे में थोड़ा बताना, तो इसीलिए ये आप लोग याद कर सकें तो बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि अक्सर एग्जाम में पूछता है राजकवि, संरक्षक, राजा और प्रसिद्ध रचनाएं। तो कालिदास जो है विक्रमादित्य के समय थे, जिन्होंने शकुंतलम, मेघदूत इस तरह से इन्होंने पुस्तक लिखे थे। इसमें जो है, जो कालिदास से पूछता है वो ये पूछता है, इनकी रचनाएं पूछती है। ये तो थोड़े केवल मैंने दो को ही लिखा है अंडरस्टैंडिंग के लिए, और भी हैं तो उसमें, लेकिन क्या है सीक्वेंस में सेट करने को दे देता है कि पहली कौन सी रचना थी कालिदास की, इस तरह से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो वो भी आपको थोड़ा सा याद करना है, ठीक है, एग्जाम के लिए। तो कालिदास जो है विक्रमादित्य के शासनकाल में थे। बाण भट्ट हर्षवर्धन, जिन्होंने हर्षचरिता और कादम्बरी लिखी। कादम्बरी को हम ऑफन इसको क्या करते हैं कि ध्यान नहीं देते, बट कादम्बरी जो भी जो है उसको उसके रचयिता जो है बाणभट्ट हैं। कौन है? कादम्बरी बाणभट्ट, जो कि हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। फिर चंद बरदाई, ये आप सभी जानते होंगे, पृथ्वीराज चौहान और पृथ्वीराज रासो इन्होंने लिखा है। भावभूति, अक्सर इससे क्वेश्चन बनते हैं और हम इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, पर्टिकुलरली टॉपिक को क्यों नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि हम याद नहीं किए रहते हैं। जो है यशोवर्मन, मैंने आपको बताया था जब मैं आपको फर्स्ट सेशन में I hope so जब हम ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल की बात कर रहे थे, त्रिपक्षीय जो संघर्ष हुआ था, जहाँ पे मैंने बताया था। अच्छा आप लोग बताइए त्रिपक्षीय संघर्ष किसके किसके बीच हुआ है? यदि आपने सेशन अटेंड किया है, फर्स्ट पार्ट सेशन अटेंड किया है, तो आप बता पा रहे होंगे कि जो त्रिपक्षीय संघर्ष है वो पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटास के बीच में हुआ था, जिसमें स्टार्टिंग स्टार्ट कौन किया था? प्रतिहार स्टार्ट किए थे, ठीक है, ये हमने देखा हुआ है। तो मैंने उस समय आपको ये बताया था कन्नौज के लिए ये लड़ रहे थे, तो कन्नौज के संस्थापक यानी कि सबसे पहले कन्नौज को जिन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी वो थे यशोवर्मन। कौन थे? यशोवर्मन। कब बनाए थे ये? 730 ईस्वी में। कब? 730 एडी में बनाए थे। तो उनके दरबारी कवि कौन थे? भावभूति। कौन थे? भावभूति, ठीक है, भावभूति। ये याद रखना आप लोग, काफ़ी बार एग्जाम में आया है कि भावभूति किसके दरबारी कवि थे। साथ में इनकी रचना भी आती है, तो इनकी रचना है मालती माधव, उत्तर रामचरित, ये सब है, ठीक है। फिर आता है अमीर खुसरो। तो अमीर खुसरो के बारे में बोला जाता है कि ये मुख्य रूप से तो अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे, लेकिन इनके बारे में ये फेमस है कि इन्होंने दिल्ली सल्तनत के सात शासकों के साथ ये जुड़े हैं थे। सात शासकों के साथ में अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है, ठीक है। जो इनकी रचनाएं हैं जो कि मोस्ट फेमस है वो है तुहफा तुस सिगर और किरानुस खां दाएं, किरानुस खां, ठीक है। आगे देख लेते हैं हम, आगे क्या है। ये डायरेक्टली जैसे कि कनिष्क जो है डायरेक्टली इनके बारे में जो जिस तरह से क्वेश्चन पूछता है वो सेट किया गया है। तो कनिष्क जो है आ, इनके क्या कौन-कौन कवि थे, तो है अश्वघोष, नागार्जुन और वासुमित्र। जब आपने बुद्धिस्ट काउंसिल पढ़ी है, चार बुद्धिस्ट काउंसिल आपने पढ़ी होगी, तो इसमें से आप लोगों को याद आ रहा होगा, ठीक है। समुद्रगुप्त द्वितीय के हरिसेन, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय के अमर सिंह और कालिदास। कौन? अमर सिंह और कालिदास। फिर आता है हर्षवर्धन, तो बाणभट्ट, पुलकेशिन द्वितीय, रवि कीर्ति, जिसको हमने ऐहोल प्रशस्ति के रूप में इसको देखा था कि इन्होंने ऐहोल प्रशस्ति, ऐहोल इंस्क्रिप्शन लिखा था, जिसमें इन्होंने क्या बताया था, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में जो भी युद्ध हुआ था उसका वर्णन इन्होंने ऐहोल प्रशस्ति में किया था। I hope आप सभी को याद आ रहा होगा यहाँ पे, है ना। फिर आता है नेक्स्ट हमारा, यहाँ पे चंद्रगुप्त द्वितीय लिखा है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य बोलते हैं। ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है ना, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य इनका पूरा नाम है, जो कि हमने देखा था। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? तो ये भी हमने पार्ट वन में बता, मैंने बताया था आपको, वहाँ पे क्वेश्चन नहीं था, यहाँ पे क्वेश्चन है। तो कितनी बार आक्रमण किया था? सत्रह बार। अब आप ये बताइए सोमनाथ में आक्रमण कब, किस वर्ष हुआ था? बताइए, पॉज कर लीजिए, बताइए अपना आंसर। याद आया? ठीक, यदि याद आया तो बहुत अच्छा है, ठीक है, याद नहीं आया तो भी टेंशन नहीं लेना, मैं आपको बता देती हूँ। महमूद गजनवी ने जो सोमनाथ पर आक्रमण किया था वो किया था 1025 ईस्वी पर, 1025 ईस्वी पर, जो कि सोमनाथ पर इसका सोलहवां आक्रमण था। सत्रह आक्रमण किया ना भारत पे, तो सोलहवां। फिर उसके बाद 1027 पर इसने, आ, को इसने सत्रहवां अपना अंतिम आक्रमण किया था, और किस पर किया था? जाटों के विरुद्ध किया था, जो कि मुल्तान और सिंध के थे। कहाँ के थे? मुल्तान और सिंध के थे। फर्स्ट आक्रमण जो इसने किया था वो किया था 1001 में, और किसके विरुद्ध था? तो ये समीपवर्ती नगर थे, भारत के समीपवर्ती नगरों में जो था वहाँ उसका प्रथम आक्रमण हुआ था। ये तीन आक्रमण आपको याद रखना है, फर्स्ट, सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो मैंने आपको बताया, अभी जस्ट बताया, आप सभी इसका आंसर बता पा रहे होंगे। कौन है बताइए लोधी वंश का संस्थापक? बहलोल लोधी।
ठीक है, और आपको सीक्वेंस भी मैंने बताया है, बहलोल, सिकंदर, इब्राहिम, बी एस आई. ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। भारतीय इतिहास में बाजार नियमों, मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसने की थी? तो किसने की थी? शेर शाह सूरी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी। बताइए इसका आंसर। सभी बताइए जो भी सेशन अटेंड करें, जिनसे जिनसे भी बन रहा है, क्योंकि अब आप लोग सब पढ़े होंगे इसको, तो बताइए आंसर क्या है इसका। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन कि बाजार नियमों और मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसने की? तो इसका सही आंसर है डी, अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को आई होप याद आ रहा होगा कुछ, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल बरूनी द्वारा रचित पुस्तक किताब उल हिंद या हम बोल सकते हैं तारीख उल हिंद के में किन विषयों की समीक्षा की गई है? किन विषयों की समीक्षा की गई है बताइए। किन विषयों की समीक्षा की गई है अल बरूनी द्वारा रचित पुस्तक किताब उल हिंद, तारीख उल हिंद में? तो मैंने आपको बताया था, फर्स्ट पार्ट में ही बताया था कि जो अल बरूनी है, जो कि महमूद गजनवी के साथ आए थे, तो इन्होंने किताब उल हिंद या फिर तहरूक तह, तारीख उल हिंद, पहले तो इन, इस, इनकी रचयिता, रचना याद कर लो, ठीक है। मैंने आपको बताया था भारत का विवरण प्रथम बार इन्होंने इसी बुक में दिया था। तो आपको यदि नहीं भी पता है ना, तो आपको मैंने ये बताया था कि अलबरूनी, सॉरी महमूद गजनवी के साथ बहुत सारे भौगोलिक, इतिहासकार, वैज्ञानिक, दार्शनिक ये सब आए थे, ठीक है, जिसमें से मोस्ट फेमस था अलबरूनी। और अर-, अलबरूनी जो ऐसा व्यक्ति था जो कि क्या था, गणितज्ञ भी था, इतिहासकार भी था, भौगोलिक भी था, वैज्ञानिक भी था और दार्शनिक भी था। इसीलिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो डी है। इसने अपनी बुक में किन विषयों की समीक्षा की थी? तो भारतीय गणित, भारतीय इतिहास, भूगोल, खगोल विज्ञान, दर्शन, तीनों, तीनों की इसने समीक्षा की गई की थी। इसलिए यहाँ पे 25 का करेक्ट आंसर है डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम सुल्तान कौन, कौन था जिसने स्थायी सेना, जिसने स्थायी सेना रखी? इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक? कौन यहाँ पे क्या है करेक्ट आंसर, आप सभी बताइए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है आपका परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी पूछ रहा है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है? परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी के बारे में आपसे पूछ रहा है, किसने रखा था? आपने पढ़ा है, अभी पीएससी के लिए आप लोग प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको याद होगा, और याद नहीं भी है ना कि अरे यार याद ही नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, हम अभी याद कर लेंगे। तो प्रथम सुल्तान जिसने स्थायी सेना रखी, तो यहाँ पे आपका आंसर है क्या है? ट्वेंटी सिक्स का आंसर है आपका Alauddin Khilji. Permanent standing army इसने रखी थी। साथ में इसने क्या किया था? परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी तो रखी थी, सेना तो रखी, लेकिन सेना के लिए इसने क्या पद्धति को चालू किया था? तो इसने दाग और हुलिया पद्धति, क्या? दाग, दाग और हुलिया पद्धति को चालू किया था। अब ये क्या होता है? तो दाग, दाग वो होता है ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस, यानी कि ये क्या करते थे, घोड़ों को दाग दिया करते थे, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस हम बोल सकते हैं, ठीक है। घोड़ों को जो दागने की प्रथा है वही दाग पद्धति कहलाती है, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस, ठीक है। फिर आता है हुलिया पद्धति क्या है? तो हुलिया पद्धति होता है कि जो, जो प्रेजेंट डे बायोमेट्रिक होता है ना, तो वही, वही है हुलिया पद्धति। अभी क्या होता है, आपका आयरिस कैप्चर किया जाता है जो बायोमेट्रिक होता है, तो वही है हुलिया पद्धति में क्या होता है, biometric information about the soldiers. क्या होता था? Biometric information, biometric information about the soldiers. उस समय यानी कि कोई अन्य ना घुस जाए, जैसे कि अभी प्रेजेंट डे में होता है ना, वही है। यानी कि इतनी बेस्ट इसमें इसने अलाउद्दीन खिलजी ने बे-, इतनी बेस्ट परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी रखी थी कि इसके आर्मी में एक तो ये क्या चलाता था, दाग, दाग यानी कि घोड़ों को दाग दिया जाता था कि ये हमारे घोड़े हैं, है ना। और हुलिया पद्धति जिसको हम चेहरा पद्धति भी बोलते हैं, बहुत जगह इंग्लिश में आपको लिखा मिलेगा चेहरा, तो ये वही है हुलिया पद्धति। इसको हिंदी में भी इसी तरह लिखते हैं ना, आप हुलिया लिख लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे अब आपको इंग्लिश हिंदी नहीं करना है कि अरे यार हिंदी है या इंग्लिश, नहीं, ये, ये हिंदी में भी वही बोला जाता है, इंग्लिश में भी वही बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साथ में इसने स्पाई सिस्टम भी इंट्रोड्यूस किया था। स्पाई सिस्टम क्या होता है, यानी कि जो भी खुफिया जासूस होते हैं ना, तो ये भी इसने चालू किया था इसी के थ्रू। परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी तो इसने रखी थी, साथ स्थायी सेना तो रखी थी, साथ में इसने स्पाई सिस्टम भी चालू किया था, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई? ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली, खड़ी बोली या भोजपुरी? तो यहाँ पे क्या करेक्ट आंसर है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है खड़ी बोली। क्या है? खड़ी बोली। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किया यूनानियों ने, अंग्रेजों ने, तुर्की ने, मुगलों ने। क्या है ट्वेंटी एट आप बताइए, ट्वेंटी एट क्या है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है सी, तुर्कों ने, ठीक है। किसने किया था? तुर्कों ने किया था। भारत में पोलो खेल का प्रचलन जो है चालू किया था तो टर्क्स ने चालू किया था भारत में, ठीक, टर्क्स ने चालू किया था। साथ में इसको क्या बोलते हैं हम? चौगान बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इंडिया में इसको? चौगान। पोलो को क्या बोलते हैं? चौगान।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने 40 तुर्की सरदारों को लेकर तुर्काने चहलगामी या चालीसा दल का गठन किया? ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या रजिया सुल्तान? तो कुतुबुद्दीन ऐबक है, है ना, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बालबन या रजिया सुल्तान। तो किसने किया था बताइए आप लोग। तो करेक्ट आंसर है आपका इल्तुतमिश। हमने देखा ना अभी गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी इल्तुतमिश ने चालू किया था। तो इल्तु-, इल्तुतमिश क्या किया था कि 40 जो 40 तुर्की सरदार हैं, है ना, तो चालीसा सिस्टम जिसको हम बोलते हैं, चालीसा पद, चालीसा दल इसने स्थापित किया था। किसने? इल्तुतमिश ने। लेकिन यदि आपसे कहीं पूछा गठन, यदि बोले कि इसका खंडन किसने किया, तो खंडन किया था बलबन ने। किसने किया था? बलबन ने किया था। और बलबन ने इसको किस तरह से खंडन किया था? अपनी रक्त और लौह नीति के तहत, यानी कि हम इंग्लिश में बोल सकते हैं आयरन और ब्लड पॉलिसी के अंडर में, इस आयरन एंड ब्लड पॉलिसी, क्या रक्त एवं लौह नीति के तहत में इसका खंडन कर दिया था। और क्यों किया था? जिससे सुल्तान पद की प्रतिष्ठा स्थापित हो जाए। सुल्तान पद की प्रतिष्ठा मतलब क्या है? ये क्या किया था इल्तुतमिश, क्या किया था कि 40 निष्ठावान जो इसके जो भी सरदार, जो स्लेव्स थे, ये स्लेव्स मतलब कि नौकर नहीं, गुलाम वंश थे, है ना। तो ये क्या है, 40 जो भी निष्ठावान लोग थे, गुलाम थे, उसका दल था चालीसा, जो कि जो सुल्तान है उसको राय देते थे, कुछ भी आ, करते थे तो उनकी सहमति, सर्व सहमति से कार्य हुआ करते थे। लेकिन बालबन बोलता था, उसका ये मानना था मुझे ये 40 लोगों की ज़रूरत नहीं है, मुझे यदि अपन कुछ भी निर्णय लेना है तो मुझे इनकी राय लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद इतना केपेबल हूँ, यानी कि सुल्तान इतना केपेबल होता है कि वो अपने निर्णय स्वयं ले सकता है, इसीलिए इसने चालीसा दल को समाप्त कर दिया था, खंडन कर दिया था। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट है, किस सुल्तान ने हासिल सर्व हक ए सर्व सिंचाई कर, जिसको हम बोलते हैं सिंचाई कर नामक एक नया कर लगाया? फिरोज तुगलक, गयासुद्दीन खिल, गयासुद्दीन खल, खिलजी है ये, खलजी नहीं है खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी। तो किसने किया था? थर्टी का आंसर क्या है बताइए। इसका सही आंसर है फिरोज शाह तुगलक। क्या है? फिरोज शाह तुगलक। इसने क्या किया था? सिंचाई कर लगाया था, ठीक है। इसके बारे में हम देख लेते हैं क्योंकि अक्सर इससे क्वेश्चन बनते हैं। दिल्ली सल्तनत का जो है फिरोज तुगलक से, फिरोज शाह तुगलक से बहुत क्वेश्चन आते हैं कि इसने क्या किया था, कौन सा टैक्स लगाया था और किस तरह से ये क्या इसकी कार्य पद्धति थी। तो इसके बारे में हम थोड़ा समझ लेते हैं। तो जो फिरोज शाह तुगलक था ना, तो उसने चार टैक्स चालू किया था। सबसे पहला था खरज, खरज, ठीक है।
खरज। तो खरज क्या था? खरज एक लैंड टैक्स था, ठीक है, भूमि कर जिसको हम बोलते हैं, लैंड टैक्स था। क्या होता था इसमें कि ये जो है अपना जो भी उपज है उसका वन टेंथ हिस्सा, जो भी भूमि पर जो भी उपज होती है उसका वन टेंथ हिस्सा जो है देना पड़ता था कर के रूप में, टैक्स के रूप में। तो खरज इसने चालू किया था। फिर इसने ज़कात चालू किया था। क्या चालू किया था? ज़कात कर जो है, चार टैक्स थे, ज़कात, ठीक है, और खाम और जजिया। जजिया यदि आपसे पूछता है जजिया, ठीक है, तो ये भी इसने क्या किया था, चालू किया था। बट एग्जैक्टली क्या था कि जो ये खराज, खरज था, खरज लैंड टैक्स था, भूमि कर था। जो ज़कात था वो प्रॉपर्टी टैक्स था। क्या था? प्रॉपर्टी टैक्स था। किससे वसूला जाता था? तो मुस्लिमों से वसूला जाता था। और रेट क्या था? तो टू एंड ए हाफ, यानी कि ढाई प्रतिशत, ढाई प्रतिशत क्या लिया जाता था? प्रॉपर्टी टैक्स। याद रखना, एक एक चीज़ आपको याद रखना है, एक एक चीज़ आपको याद रखना है कि क्या क्या है। खर्च क्या है? भूमि कर। ज़कात क्या है? प्रॉपर्टी टैक्स है। ज़कात क्या है? प्रॉपर्टी टैक्स है। खाम क्या है? खाम में क्या होता था कि one fifth of the booty captured, यानी कि क्या होता था कि जो भी ये लोग लूट लूटपाट करते थे ना, तो उसका वन फिफ्थ हिस्सा, जो भी प्रॉपर्टी, जो आ, किसी भी युद्ध के तहत ये लोग प्रॉपर्टी किसी की लूटते थे, तो उसका वन फिफ्थ हिस्सा जो है, जो लेना है, वो four fifth was left for the soldiers, और वन फिफ्थ जो है हिस्सा किसके पास जाएगा? राजा के पास जाएगा। तो इस तरह से इसने खाम कर भी लगाया। फिर आता है जजिया। तो जजिया नॉन मुस्लिम से लिया जाता था और वी कैन से हिंदुओं से लिया जाता था। पर्टिकुलरली ये रिलीजियस टैक्स था, यानी कि धार्मिक कर था, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। साथ में जजिया जो है महिलाओं से और बच्चों से नहीं वसूला जाता था, यानी कि एग्जेम्प्टेड कैटेगरी थे महिलाएं और बच्चे। तो ये चार प्रकार का जो कर है ये किसने चालू किया था? फिरोज शाह तुगलक ने किया था, ठीक है, ये आपको याद रख, रह, रखना है कि। और यदि आपसे पूछता है जजिया सबसे पहले चालू किसने किया, तो फिरोज शाह तुगलक ने। जजिया चालू किसने किया, तो फिरोज शाह तुगलक ने, जिसको हटाया किसने? अकबर ने हटा दिया था जजिया, यानी कि कोई भी नहीं देगा टैक्स, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। खरज, ज़कात, खाम और जजिया अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन बने हैं इससे। फिर आता है आपका इसके कौन और क्या क्या करता था, तो इसने कुछ कुछ दीवाने, इसने क्या चालू किया था, दीवाने खैरात। और दीवाने खैरात क्या होती थी, खैरात यानी कि बहुत सारे लोग बोलते हैं ना खैरात में बांटने के लिए नहीं है। खैरात मतलब क्या होता है? चैरिटी। तो ये क्या था? ऑफिस फॉर चैरिटी, चैरिटी के लिए था, दान के लिए जो था दीवानी खैरात था, ठीक है। फिर होता है दीवानी बंदगन, बंद यानी कि बंदी, बंदगन बंदी, तो ये क्या था? डिपार्टमेंट ऑफ स्लेव था। आप याद कैसे कर सकते हैं? इस तरह से आपको इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। खैरात चैरिटी यानी कि जो भी दान ये सब करना है वो है। फिर बंदगन, दीवानी बंदगन क्या होती, क्योंकि ये अक्सर पूछा है एग्जाम में, इसलिए आपको मैं बता रही हूँ, है ना। दीवानी खैरात और दीवानी बंदगन ये क्या है, इस तरह से पूछता है। चालू किसने किया ये भी पूछता है, किसने यानी कि इसका गठन किसने किया था। तो खैरात चैरिटी, बंदगन स्लेव, ठीक है। साथ में इसने सरिया, सरिया, सरिया क्या है? रेस्ट हाउस होता है। किसके लिए? जो भी व्यापारी या ट्रैवलर्स जो होते हैं तो उनके लिए ये क्या था? रेस्ट हाउस था। फिर उसके बाद इसने क्या किया था? इसने इक्तदारी को अपनाया था, इक्तदारी प्रथा, ठीक है। फिर आता है इसने चार नए शहरों की स्थापना की थी, और वो चार नए शहर कौन से हैं? फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर और हिसार। ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि वो कौन चार शहरों का नाम बताइए जिसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी। तो फिरोजाबाद बस हमको याद हो जाता है, अच्छा फिरोज, फिरोज शाह तुगलक मतलब फिरोजाबाद, नहीं, उसके अलावा फतेहाबाद, जौनपुर और हिसार भी इसी ने ही स्थापना की थी। फिर आता है कुछ हॉस्पिटल्स भी इसने बनाए थे, वो है दारुल शिफा, बीमारिस्तान और शिफा खाना। शिफा खाना क्या है, इस तरह से क्वेश्चन आता है। शिफा खाना क्या है, तो शिफा खाना अस्पताल है फिरोज शाह तुगलक ने जिसकी स्थापना की थी। फिर ये हिंदी, ये ज़रूर इंग्लिश में लिखा है, बट हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को इसीलिए बोल करके हर चीज़ बता रही हूँ कि आप किस तरह से, क्योंकि नाम नहीं बदलते, आप हिंदी में भी वैसे ही लिख सकते हैं। ये जो मैं बता रही हूँ वो हिंदी में भी इसी तरह लिखाएंगे और कुछ नाम डिफरेंट नहीं हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, तो साथ में हम इरिगेशन याद रखो, क्वेश्चन क्या था, सिंचाई कर, और वो क्या है अब आगे सुन लीजिए। साथ में फिरोज शाह तुगलक मुख्य रूप से चार कर लगाता था, जो मैंने बताया था आपका खरज, ज़कात, जजिया, खाम, है ना। मैंने आपको बताया खर, खर्च को बताइए, मैंने क्या बताया था कि ये लैंड टैक्स था, क्या था, लैंड टैक्स, भूमि कर था। फिर मैंने ज़कात को आपको क्या बताया कि ये प्रॉपर्टी टैक्स था, क्या था, प्रॉपर्टी टैक्स था। किससे वसूला जाता था, तो ये जो है प्रॉपर्टी टैक्स मुस्लिमों से वसूला जाता था। फिर आता है जजिया, जो कि हिंदुओं से वसूला जाता था, जो कि धार्मिक कर है। फिर आता है खाम। खाम क्या होता है, जो भी ये प्रॉपर्टी को लूटते थे, लूटेड प्रॉपर्टी में जो ये टैक्स लगाते थे, ये वो था खाम, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से तो इसने केवल इन्हीं की स्थापना की थी, यही चार कर थे जो कि फिरोज शाह तुगलक ने बनाए थे और या फिर लाया था, इंट्रोड्यूस किया था। उसमें इरिगेशन टैक्स जो है, गार्डन टैक्स, ऑक्ट्रियो टैक्स और सेल्स टैक्स, ये क्या था, उलेमास को खुश करने के लिए, क्योंकि उलेमास चाहते थे कि ये सब कर भी लाए, इसीलिए फिरोज शाह तुगलक उनके कहने पर इसको जो है लाए थे। किसको? Irrigation tax, garden tax, octroi tax और सेल्स टैक्स, ठीक है। साथ में जो है इनको अंग्रेजों द्वारा, फिरोज शाह तुगलक को अंग्रेजों द्वारा क्या उपाधि दी गई थी? फादर ऑफ इरिगेशन डिपार्टमेंट, यानी कि सिंचाई विभाग का जनक। सिंचाई विभाग का जनक किसको माना जाता है? तो वो फिरोज शाह तुगलक को माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि इन्होंने मैनी गार्डन्स और कैनाल्स बनवाए थे। इन्होंने बहुत सारे क्या बनवाए थे? गार्डन, बगीचा और नहर की स्थापना। और नहर के लिए मुख्य रूप से चार नहर पड़ने होते हैं, उसको अब आ, क्या बोलते हो आप लोग देख लीजिएगा कि कौन-कौन से इन इसने चार नहरों की स्थापना की थी। वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि एग्जाम में उतना ज़्यादा पूछा नहीं गया है, इसलिए मैंने उसको इंट्रोड्यूस यहाँ पे नहीं उसको पॉइंट आउट किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आई होप आप लोगों को ये सब क्लियर हुआ होगा। देखिए केवल यदि मैं MCQ बस करवाऊंगी ना तो वो ठीक है, शॉर्ट वीडियो बना हो गया, बट वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा, क्योंकि यदि आपको चीज़ें पता नहीं है ना तो एग्ज़ाम में, इसीलिए क्या है ना, हम बहुत बार बोलते हैं पेपर टफ था, क्योंकि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हम जो पढ़े हैं ना वो ही आ जाए, बट ऐसा नहीं होता है। यदि आप देखिए, हमेशा हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए ना कि हम सभी चीज़ों को कवर अप करते हुए चलें, ठीक है। तो उसमें से क्या है कि आपने तो एरिया कवर कर लिया है, वो बेसिक जिसको बोलते हैं ना, हमेशा आप यदि जो भी जिन्होंने भी पास किया है आप उनकी स्ट्रैटेजी सुनेंगे ना, टॉपर स्ट्रैटेजी, वो हमेशा आपको यही सलाह देंगे कि अपना बेसिक स्ट्रांग रखो। तो जो मैं आपको बता रही हूँ ये सब बेसिक हैं। बेसिक यदि आपका स्ट्रांग है ना तो आप MCQ ईजिली कर पाओगे, यदि बेसिक नहीं है तो फिर क्या कर पाओगे। इसीलिए ईच और एवरीथिंग जो भी मैं सेशन में बताती हूँ उसको ध्यान से आप लोग सुना करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसने भूमि मापने का पैमाना गंज ए सिकंदरी का प्रचलन किया? सिकंदर लोदी, सिकंदर शाह सूरी, सिकंदर शाह सूरी, सिकंदर महान या इनमें से कोई नहीं। तो 31 का यहाँ पे क्या होगा आंसर बताइए। तो जो गंज ए सिकंदरी है ना, इसका प्रचलन जो किया था उसने किया सिकंदर लोधी ने किया था। किसने किया था? सिकंदर लोधी। वो और ये क्या था? बी एस आई याद रखना है ना, बी एस आई, बहलोल, सिकंदर और इब्राहिम, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और ये सिकंदरी जो आ, क्या बोलते हैं सॉरी, गज ए सिकंदरी का जो प्रचलन है, ये जो भूमि मापने के लिए, यानी कि जो भी लैंड को ये क्या करते थे, मेजर करते थे, तो ये क्या था, जो सिकंदरी गज जो बोला जाता है वो कितने के बराबर होता था, तो 39 इंच के बराबर होता था। कितने? 39 इंच के बराबर होता था सिकं-, सिकंदरी गज जिसको बोलते हैं, तो सिकंदर लोधी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो किसके में बनी है? मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर या इनमें से कोई नहीं? तो बताइए आप लोग कि देवी लक्ष्मी की आकृति किस में बनी हुई है, किस मुस्लिम शास-, शासक के सिक्कों पर बनी है? यहाँ पे जो सही आंसर है आपका तो मोहम्मद गौरी है। अब मोहम्मद गौरी क्या था कि इसने सोने के सिक्के प्रचलन में लाए, ठीक है। उसमें क्या था, इसने हेड और टेल होते हैं, है ना, हेड और टेल, चित और पट। उसमें क्या था, जो चित था यानी कि हेड था, इसने क्या किया था, उसमें इसने लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी और वृषभ, कौन? वृषभ, वृषभ भी किस तरह से, वृषभ घुड़सवार इस तरह से आता है, है ना, आपको याद रहना चाहिए। I know आप लोगों को राइटिंग बिल्कुल समझ में नहीं आती है, but still you have to compromise with that, ठीक है। लक्ष्मी और वृषभ घुड़सवार क्या थे, जो भी हेड में था ये थी, इनकी आकृति बनी हुई थी। फिर उसके बाद आता है टेल, तो टेल में क्या था, पट में क्या रहता था, तो देवनागरी लिपि पर, किसमें, देवनागरी लिपि में क्या बना हुआ था, क्या अंकित था, में मोहम्मद बीन, क्या था, मोहम्मद, मोहम्मद बीन साम उत्कीर्ण था, मोहम्मद बीन साम उत्कीर्ण रहता था, ठीक है। I hope आप लोग को क्लियर हुआ होगा कि जो मोहम्मद गौरी ने सोने के सिक्के जो चलाए थे, किस लिए, जिससे सांप्रदायिक सौहार्द बना रहे, क्या था ये सिक्के, देवी लक्ष्मी की आकृति तो किसमें, ये पृथ्वीराज चौहान को हराया था जब ये दिल्ली पर शासन करने के लिए बैठा, तो क्या हुआ था कि जिससे ये भारतीय लोग, जो कि हम बोल सकते हैं कि जो भी हिंदू धार्मिक जो भी इनके जिस, क्योंकि कैप्चर तो करना है लेकिन अब दूसरों के विरुद्ध यानी कि भारतीयों के विरुद्ध, जैसे कि अंग्रेजों ने जो पद्धति अपनाई कि इनको भी कुछ देते रहो, है ना, तो इसी तरह से ये क्या किया था कि जिससे कोई भी कम्युनल हार्मनी, सांप्रदायिक सौहार्द बना रहे, तो इसलिए जो पृथ्वीराज चौहान और राजपूतों ने, राजपूतों ने जो सिक्के जारी किए थे ना, जो उनके समय में चलते थे, तो ये बदले नहीं थे, यानी कि इसीलिए इनके सिक्कों पर लक्ष्मी और वृषभ घुड़सवार की आकृति बनी रहती थी। लेकिन साथ में और देवनागरी भी इनकी थोड़ी ना है, देवनागरी लिपि तो इन्होंने भारत की यानी कि पृथ्वीराज चौहान भी, पृथ्वीराज चौहान ही चलाया करते थे देवनागरी लिपि, लेकिन बट इसने क्या किया था, उसमें क्या उत्कीर्ण कर दिया था, मोहम्मद बिन साम लिखा करता था ये उसमें सिक्कों में। साथ में जो अकबर है, अकबर के बारे में यदि हम देखें तो ये इसने चांदी के सिक्के प्रचलित किए थे और चांदी के सिक्के में राम सिया का नाम अंकित रहता था। क्या रहता था? राम सिया का नाम अंकित रहता था और वो भी किस लिए? सांप्रदायिक सौहार्द के लिए, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इन्होंने सांप्रदायिक सौहार्द के लिए क्या किया था? इन सिक्कों को जारी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन अपने को ईश्वर का अभिशाप कहता था? तो कौन कहता था? चंगेज खान, तैमूर लंग, नादिर शाह या इनमें से कोई नहीं। तो अपने आप को ईश्वर का अभिशाप जो कहता था तो वो है चंगेज खान। कौन बोलता था? चंगेज खान अपने को ईश्वर का अभिशाप माना करता था और अपने आप को यही नाम से पुकारता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, यहाँ पे आंसर है चंगेज खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का निम्नलिखित में से कौन सा सही कालानुक्रम है? तो आपको क्या याद रखना है, लोधी लोधी पूरा दिया है तो लोधी में आपको क्या, मैंने आपको शुरू से मैं बताई हूँ बी एस आई, और जहाँ पे भी बी एस आई हो देख लो, देख लो बी एस आई, तो बस वही आपका आंसर बन गया। थर्टी फोर्थ का क्या होगा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? अभी जस्ट मैंने आपको बताया, बताइए यदि आपने सेशन अच्छे से अटेंड किया है तो आप यहाँ पे आंसर बता पा रहे होंगे कि थर्टी फिफ्थ का यहाँ पे आंसर क्या है। तो मैंने आपको बताया था और स्पेशली मैंने पॉइंट आउट किया था वहाँ पे नस, तो क्या है नसरुद्दीन मोहम्मद, ठीक है। तुगलक राजवंश का अंतिम शासक जो है नसरुद्दीन मोहम्मद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा दिल्ली सल्तनत कंप्लीट हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाइए विजयनगर अंपायर, क्योंकि हमको दो टॉपिक कवर करना है पार्ट थ्री में, तो हमने दिल्ली सल्तनत देख लिया आज, फिर अब आगे कंटिन्यू कर रहे हैं विजयनगर अंपायर। तो विजयनगर अंपायर सबसे पहले हमको तो इनका कब थे ये, तो इनके लिए हमको जो याद रखना है वो ये है, जो एग्जाम में पूछता है विजयनगर अंपायर कौन सी शताब्दी में थे, तो चौदहवीं शताब्दी में इन ये जो है आए, है ना, एग्जिस्टेंस में आए। क्या था ये थर्टीन थर्टी सिक्स से लेकर के सिक्सटीन फोर्टी सिक्स तक, फोर्टीन्थ से लेकर के सत्रहवीं शताब्दी तक ये थे विजयनगर अंपायर। और यदि ईयर पूछता है तो आपको याद रखना है थर्टीन थर्टी सिक्स से लेकर के सिक्सटीन फोर्टी सिक्स तक, ठीक है। फिर उसके बाद आगे देख लेते हैं विजयनगर अंपायर। विजयनगर अंपायर से जो क्वेश्चन पूछते हैं उसको मैं बता रही हूँ। तो विजयनगर अंपायर चार वंशों में विभाजित है, जैसे अभी हमने देखा दिल्ली सल्तनत, ठीक है, वो पांच वंशों में था। विजयनगर अंपायर चार वंशों में विभाजित है, जो कि है संगम डायनेस्टी। सबसे पहले आता है संगम वंश, संगम डायनेस्टी, फिर आता है साल्वु, साल्वु, साल्व वंश, फिर तुलुव वंश, फिर अराविडु वंश आता है। इसको थोड़ा देख लेते हैं कि याद क्या-क्या करना है। तो याद हमको जो करना है, जो पूछा जाता है एग्जाम में, संगम डायनेस्टी के संस्थापक बोलता है तो हरिहर और बुक्का राय, हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम। संगम डायनेस्टी इन्होंने अपने वंश का नाम दिया, तो संगम डायनेस्टी नाम देने का कारण है इनके पिता का नाम था संगम, इनके पिता का नाम था संगम और अपने पिता के नाम पर इन्होंने इस वंश का, इस वंश को नाम दिया है और इस, और वी कैन से इस वंश का नाम पड़ा है इनके पिता का, इनके पिता के नाम पर, हरिहर और बुक्का राय के पिता थे संगम, तो इसलिए नाम पड़ गया संगम डायनेस्टी। साथ में ये इतने सारा चीज़ आपको याद नहीं करना है, अरे यार याद कैसे होगा, नहीं, आपको केवल संस्थापक याद रखना है हरिहर और बुक्का राय, जो कि 1336 से लेकर के 1356, फिर आए थे 56 से लेकर के 77। मोस्टली आपको जो ईयर याद रखना है मोस्टली, है ना, यदि आप लास्ट टाइम रिवीजन कर रहे हो तो यहाँ पे आपको जो याद रखना है 1336 में जो है स्थापना हुई थी किसकी, संगम वंश की, ठीक है, और विजयनगर अंपायर की नींव रखी गई। फिर उसके बाद आता है रामचंद्र राय, थोड़ा सा याद कर लेना, देव राय प्रथम। इस तरह से बोलने के लिए तो सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसीलिए मैं आपके सामने इसको फ्लैश कर रही हूँ। लेकिन जो यदि आप लास्ट टाइम रिवीजन कर रहे हो तो कुछ कुछ चीज़ें तो बिल्कुल याद रखनी है। तो रामचंद्र राय जो है 1422, इसको याद कर लेना, साथ में हरिहर बुक्का राय, ठीक है, इस तरह से आप लोग याद कर लेना। और ये तुगलक, तुगलक वंश थे ना, तुगलक के विरुद्ध विजयनगर अंपायर आया था, किसके, सॉरी फोर्टीन्थ सेंचुरी में, फोर्टीन्थ सेंचुरी में तुगलकों के विरुद्ध जो है विजयनगर अंपायर आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, सॉरी आगे भी इसी को देख लेते हैं। साल्व वंश, तो साल्व वंश जो है उसके संस्थापक हैं साल्व नरसिंह देव राय, फिर आता है तिम्पा भूपल्ला और नरसिंह राय द्वितीय। फिर आता है तुल्व वंश, इसमें अक्सर क्वेश्चन पूछे गए हैं कि संस्थापक कौन है तुल्व वंश के, तो तुल्व नरस नायका, तुल्व नरस नायका जो कि 1491 1503 ईयर से नहीं पूछा है, संस्थापक का नाम पूछा है, तो तुल्व नरस नायका आपको याद रखना है। और ये Krishnadev Rai most important ruler है विजयनगर एम्पायर की, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर कृष्णदेव राय हैं, ठीक है। फिर आता है अराविडु वंश, तो अराविडु वंश में अलिया रामा राय, अलिया रामा राय, तिरुमला देव राय, बाकी बहुत हैं, केवल ये याद रख लो तिरुमला देव देवा देवराय जो कि 1565 से 1572 तक थे। I know यदि आपने नहीं पढ़ा है तो आप लोगों को लग रहा होगा कि ये सेशन कितना बोरिंग लग रहा है यार, कुछ चीज़ याद ही नहीं हो रहा है, लेकिन यदि आपने पढ़ा है तो बहुत अच्छा है, आपको रिवाइज हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन नहीं भी पढ़े हो ना तो भी आप लोग देखो एटलीस्ट, ठीक है, क्योंकि आप अपियर करने वाले हो तो ये सब चीज़ें तो बेसिक है, आपको याद होनी ही चाहिए। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं हम, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई। आ जाते हैं हम MCQ में। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई, तो यहाँ पे आंसर है, अभी मैंने आपको बताया और आप सभी आंसर दे पा रहे होंगे, आई होप सो। तो यहाँ पे आपका आंसर है 36 का ई, 1336 में, ठीक है। किसने, बुक्का और बताइए आप लोग, बुक्का राय और हरिहर राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से किसके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रख, संबंध रखे थे? तो फ्रांस, ब्रिटिश, पुर्तगाली, डच। किसके साथ रखे थे बताइए। तो आप लोग को याद रखना है विजयनगर एम्पायर का सबसे ज़्यादा जो ट्रेड हुआ करता था, विजयनगर एम्पायर का सबसे ज़्यादा जो ट्रेड हुआ करता था वो पुर्तगालियों के साथ होता था, पोर्चुगीज़ के साथ होता था, पुर्तगालियों के साथ होता था। ठीक है, ये चीज़ को याद रखना कि यदि कुछ भी नहीं आ रहा है ना कि किसका नाम क्या है क्या है, कुछ नहीं याद आ रहा है, तो पुर्तगालियों के साथ में ये व्यापार अधिक किया करते थे, इसको याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित है? कावेरी, कृष्णा, बाणगंगा, तुंगभद्रा। तो यहाँ पे आपका सही आंसर है तुंगभद्रा। और यदि आपको एग्जाम में कहीं पंपा रिवर लिख करके आ जाए ना तो उसको भी करेक्ट कर देना, और तुंगभद्रा ना दिया हो और पंपा रिवर दिया हो तो उसको भी करेक्ट कर देना। ठीक है, ये वही रिवर है पंपा रिवर, और हम बोलें तुंगभद्रा रिवर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? बीजापुर में, गोलकोंडा में, हम्पी में, बड़ौदा में। तो कहाँ पाए जाते हैं बताइए आप लोग। तो हमको हम्पी में, कहाँ विजयनगर के महा, विजयनगर महान साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? तो हम्पी में। क्या था विजयनगर अंपायर की राजधानी थी हम्पी। प्रेजेंट डे कहाँ है? कर्नाटका में। कहाँ है? कर्नाटका में। ठीक है, तो और इस विजयनगर अंपायर को कर्नाटा अंपायर भी बोलते हैं, कर्नाटा, कर्नाटा, कर्नाटका तो प्रेजेंट डे में बोलते हैं ना, कर्नाटा भी बोलते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आता है हमारा, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो अंपायर किसके नाम पे रखा गया था? तो विजयनगर अंपायर, और कहाँ सबसे ज़्यादा है? हम्पी, जो कि कहाँ है? कर्नाटका में, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ये है हम्पी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नहीं साथ में और भी है इसके बारे में जो भी एक्सप्लेनेशन है, है ना, तो उसको थोड़ा देख लेते हैं कि जो हम्पी जो टेम्पल है वो क्या एग्जैक्टली टेम्पल है, यदि एग्जाम में आपसे पूछता है, क्योंकि व्यापम में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो उसके लिए आप लोग जान के रखिए कि इसको बोलता है, जो हम्पी में जो मंदिर है उसको हम बोलते हैं विरूपाक्षा टेम्पल। क्या ये लॉर्ड शिवा का एक फॉर्म है, यानी कि भगवान शंकर का एक रूप है विरूपाक्षा, उन, उनका ये मंदिर है जो कि क्या है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसीलिए लिखा है कि लॉर्ड विरूपाक्षा को ये टेम्पल डेडिकेटेड है, जो कि भगवान शिव का ही एक रूप माना जाता है। ठीक है, फिर साथ में यदि बिल्ट किसने किया, कि इसको बनाया किसने, यदि आपसे पूछा जाता है तो लखन दंड दंडशेष ने।
लखन दंडेश ने किया है इसकी स्थापना, यानी कि इसको बनवाया है। और ये कौन थे? तो ये नायक थे, नायक थे किसके समय में? देवराय द्वितीय, देवराय द्वितीय, जिनको प्रौढ़ देवराय के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? प्रौढ़ देवराय, देवराय द्वितीय, ठीक है। नायिका थोड़ा याद रखना, आगे ये क्वेश्चन बनेगा, नायिका है ना, नायक, आगे मैं आपको बताऊंगी कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है, नायक, ठीक है, चीफटेंस जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में, नायक, ठीक। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? तो क्या है बताइए, पुर्तगालियों के साथ संधि किसने की थी? तो पुर्तगालियों के साथ में संधि कृष्णदेव राय ने की थी। किसने की थी? कृष्णदेव राय ने। देवराय द्वितीय किस लिए फेमस है? तो अभी मैंने बताया है कि हम्पी में जो विरूपाक्षा टेम्पल है, इन इसके जो नायक थे लखन दंडेश, उसने क्या बनवाया था? विरूपाक्षा टेम्पल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है, कृष्णदेव राय किसके समकालीन था? तो कृष्णदेव राय समकालीन था बाबर के। किसके? बाबर के समकालीन था, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है आपका? सी, बाबर के समकालीन था। बाबर कब था? 1526 में था। और ये कब था? कृष्णदेव राय 1509 से लेकर के 29 तक था, ठीक है। 1509 से कृष्णदेव राय 1509 से लेकर के 29 तक था। और बाबर का, बाबर का कार्यकाल कब, हम अक्सर पढ़ते हैं कि बाबर कब आया? 1526 में भारत आया था। तो किसका समकालीन हुआ ये? बाबर का समकालीन हुआ कृष्णदेव राय। और कृष्णदेव राय ही तुल्व वंश, यदि पूछता है कि किस वंश को बिलोंग करते हैं, तो अभी मैंने आपको टेबल में बताया था तुल्व वंश को, है ना, तुल्व वंश। और ये थर्ड रूलर थे, किसके? तुल्व वंश के थर्ड रूलर थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो बताइए, अभी हमने देखा है 1336 में हुई, यानी कि शताब्दी पूछा तो आपको क्या याद रखना है? फोर्टीन्थ, ठीक है, चौदहवीं सदी में हुई है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। ये जो क्वेश्चन का सेट है ना, ये एग्जाम में पूछे गए हैं, ये वही सेट है, ठीक है। फिर आता है विजयनगर के किस शासक की उपाधि, किस सॉरी विजयनगर की किस शासक की उपाधि गजबेतकर थी? तो क्या थी बताइए? देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, कृष्णदेव राय या इनमें से कोई नहीं। फोर्टी थर्ड क्या है आंसर? तो देवराय द्वितीय थे। कौन थे? देवराय द्वितीय। बस आपको ये याद रखना है, बस हम्पी, हम्पी का जो टेम्पल है विरूपाक्षा टेम्पल, उस और इन इसके जो देवराय द्वितीय के जो नायक थे जिनका नाम था लखन दंडेश, उसने स्थापना की थी। इतना तो बिल्कुल कंठस्थ कर लो अभी सेशन को अटेंड करते करते, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर साम्राज्य अपने उद्भव के लिए आभारी है किसका? कृष्णदेव राय का, हरिहर एवं बुक्का का, बालाजी विश्वनाथ का या राजराज चोला का? तो आभारी किसका होगा? जिसने ये विजयनगर अंपायर को बसाया, किसने बसाया है? हरिहर एवं बुक्का। किसने? हरिहर एवं बुक्का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो विजयनगर एम्पायर जैसे कि मैंने बताया थर्टीन थर्टी सिक्स हरिहर और बुक्का राय। ठीक है, साथ में ये बोला जाता है कि ये यादव लीनिएज से थे। ठीक है, यादव वंश को बिलोंग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीजापुर का गोल गुंबद किसका मकबरा है? तो किसका ये मो ये फेवरेट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन ना व्यापम तो पूछता है, डायरेक्टली दे देता है, तो ये हिस्ट्री से तो इस तरह के क्वेश्चन तो एक्सपेक्टेड है, पूछ सकता है, है ना। आदिल शाह प्रथम, मोहम्मद आदिल शाह, ताज सनी टावा या इनमें से कोई नहीं। तो फिर फोर्टी फिफ्थ का आंसर क्या है बताइए। बीजापुर का गोल गुंबद किसका मकबरा है? तो मोहम्मद आदिल शाह का है। किसका है? मोहम्मद आदिल शाह का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर के किस शासक ने विवाह कर जैसे अलोकप्रिय करों को समाप्त किया? तो किसने समाप्त किया था? देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, कृष्णदेव राय, सदाशिव राय। तो किसने मैरिज टैक्स को हटा दिया था? तो कृष्णदेव राय ने हटाया था। किसने हटाया था? कृष्णदेव राय ने हटाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तुलव वंश के अंतिम शासक सदाशिव राय के समय वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी? राम राय या राम राजा, तिरुमल, नरसा नायक या इनमें से कोई नहीं। तो कौन था बताइए, वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी? फोर्टी सेवेंथ, फोर्टी सेवेंथ का क्या आंसर होगा? राम राय या राम राजा। ठीक है, राम राय या राम राजा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस युद्ध को विजयनगर साम्राज्य के शानदार युग का अंत माना जाता है? पानीपत का तृतीय युद्ध, अदौनी का युद्ध, तालीकोटा का युद्ध, इन या इनमें से कोई नहीं। तो 48 का क्या होगा? तालीकोटा का युद्ध आप लोग पढ़े होंगे, विजयनगर एम्पायर जब आपने पढ़ा होगा तो तालीकोटा का युद्ध आपने बिल्कुल पढ़ा होगा कि यही युद्ध हुआ था जो विजयनगर साम्राज्य को विध्वंस करने के लिए जो है एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया था। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि विजयनगर एम्पायर 1336 से लेकर के 1646 तक था। तो 1640 लास्टेड कब? 1646 में। तो उस समय क्या हुआ था? बैटल ऑफ तालीकोटा हुआ था। ठीक है, कब? 1565 में by the combined armies of Deccan Sultanate. और मैंने आपको बताया ना, क्या बताया, देखिए जो राम राजा या राम राय है, इन्होंने मेन रोल प्ले किया था। ठीक है, ये क्या थे? इनके चीफ्टेंस थे। फिर आता है मदुरई का मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो मदुरई के पांड्य शासक ने, मदुरई के मुस्लिम शासक ने, मदुरई, मदुरई के नायकों ने या इनमें से कोई नहीं। तो अभी मैंने आपको बताया था नायक याद रखना क्या था कि नायक लोगों का चलता था। तो ये मदुरई मीनाक्षी का जो टेम्पल है।
ये नायकों ने बनवाया था, मदुरई के नायकों ने निर्माण इसका करवाया था, ठीक है, नायक जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं चीफटेंस बोलते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वीर पंचाल का अर्थ है अभिजात्य वर्ग, दस्तकार वर्ग, कृषक वर्ग या इनमें से कोई नहीं। तो वीर पंचाल, तो पहले तो आपको ये याद होना चाहिए कि वीर पंचाल है क्या। तो वीर पंचाल मतलब होता है व्यापारियों का वर्ग, व्यापारियों का वर्ग, ठीक है। तो इसमें से ये दस्तकार वर्ग हैं, क्या है, जिनको हम बोलते हैं दस्तकार वर्ग, वीर पांचाल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मध्यकालीन इतिहास इन विजयनगर एम्पायर और साथ में आ, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है इसमें, आ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं विजयनगर एम्पायर जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं वो ये हैं कि इस समय के यूरोपियन ट्रैवलर्स कौन थे, तो उसको थोड़ा सा याद कर लेना कि विजयनगर एम्पायर में डोमिंगो पायस, फार्नियो न्यून्स और निकोलो डी कोंटी। कौन? निकोलो डी कोंटी। अक्सर एग्जाम में कूट के रूप में दे देता है, मार्च द फॉलोइंग दे देता है और बोलता है कि ये किस साम्राज्य से संबंधित थे, तो थोड़ा सा याद रख लेना कि यूरोपियन ट्रैवलर्स थे, यूरोपीय थे ये, तो डोमिंगो पायस, फार्नियो न्यून्स और निकोलो डी कोंटी, ये तीनों को आप लोग यदि याद कर लें तो अच्छा ही रहेगा, ठीक है। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट सेट्स मध्यकालीन इतिहास से कंप्लीट हुए। तो इस तरह से हमने MCQ के थ्रू मध्यकालीन इतिहास को कवर किया है। यदि आपको ये सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए, जिससे हम जो भी वीडियो डालें तो आप तक पहुंचती रहे। और यदि आप हमारी टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। इस व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट टेस्ट जो है आपका ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को है, तो यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसको आप इस टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट सेशन तक के लिए optimistic learning, thank you for the session.